आज जो कोशनों करने वाले हैं वो मेरे टीज गरवाल की फॉर्स बुक का फॉर्स चाप्टर होने वाला है accounting for partnership form fundamental से मेरे पास जो बुक का edition वाले बले वो है 2023 तो उसके according आज का कोशन मनता है exercise से question number 33 कोशन को पढ़कर समझते हैं कि कैसे इसे करना होगा हमारे पास कोशन में तीन पार्टनर है शिव मोहन और गुपाल जिनका कंपनी में जो profit sharing ratio है वो है two ratio two ratio one इसके पर हमें बताया गया है कि जो शिव है उसने कंपनी करा हुआ है वो उसका कहना है कि मैं क्या करूंगा दभी 10% का यहां पर करूंगा लेकिन किस से चार्ज करूंगा मैं गरूंगा और नेट प्रॉफिट सा चार्ज ठीक है और company को जो net profit हुआ है वो कितना हुआ है वन लैक टैन थाउजन रुपीज हुआ है अब सवाल यह आता है कि क्या करने के लिए के लिए कि हमें क्या करने के लिए कुशें यहां पर जिस पार्टनर का में calculate करना है शेप किले हम लिखेंगे शेप उसकी जो commission की percentage है यानि rate वो कितना है 10% है यानि कितना हो गया 10 अपान 100 हो गया अभी जो 10% में calculate करना है किस amount पर निकालना है question हमने पढ़ लिए था net profit पर निकालना है शिव का commission बचा तो शिव का commission आएगा इस question में वो कितना आएगा 11,000 रुपीज आएगा आपको यह question जो आप मैंने समझाया आपको समझ में आया होगा समझ में आएगा तो चैनल को subscribe करो वीडियो को like करो अपने friends के साथ share करो कि भई UG Academy नाम के तो channel है यहाँ पर आपको मिलते हैं एस गिरावाल के chapter wise solution साथी साथ आपको मिलते हैं business और economics के shorts जो की chapter को cover up करते हैं और खाफी जल्दी जल्दी quick revision आपको provide करते हैं during exams चले फिर मिलेंगे हमारे next question में